हेलो फ्रेंड्स, मैं राधिका देवांगन। आज आपको मैं क्लास ट्वेल्थ अकाउंट्स कॉमर्स का चैप्टर नंबर वन मैं आपको एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करवाने जा रही हूँ। तो इस पर मैंने क्या किया है, सेलेक्टेड टॉपिक ही लिया है, सेलेक्टेड क्वेश्चन एंड मैंने सेलेक्टेड टॉपिक ही आपको क्या किया है, चैप्टर नंबर वन मैं आपको प्रिपेयर करवा रही हूँ फाइनल एग्ज़ाम के लिए। तो देखिए, सबसे पहला है आपका साझेदारी अनुबंध के अभाव ने अभाव में निम्न के संबंध में क्या नियम है। तो सबसे पहला नियम कौन सा है आपका, पूंजी पर ब्याज। अब देखो, साझेदारी अनुबंध के अभाव में जब कोई है ना, तो क्या रहता है, पूंजी पर ब्याज जो रहता है वो नहीं दिया जाता है। फिर है लाभ विभाजन। अब देखो, यदि साझेदारी संलेख में क्या होता है, <clears throat> दिया रहता है लाभ हानि अनुपात, तो उसी अनुपात में बांटते हैं, और नहीं दिया रहता तो हम क्या करते हैं, बराबर रेशियो में बांट देते हैं। फिर है साझेदार का पारिश्रमिक। यदि साझेदारी अधिनियम में साझेदार के पारिश्रमिक के लिए कुछ नहीं कहा गया है तो क्या करना है, पारिश्रमिक नहीं दिया जाएगा। फिर होता है आपका साझेदारों के ऋण पर ब्याज। तो साझेदारों के ऋण पर ब्याज क्या होता है आपको छः पर छः प्रतिशत देय होता है वार्षिक। फिर आहरण पर ब्याज। आहरण पर किसी भी साझेदार को कोई प्रकार का ब्याज साझेदारी अभाव अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार नहीं दिया जाएगा अभाव में, है ना। और यदि क्या है, साझेदारी संलेख में होगा कि आहरण पर ब्याज दिया जाएगा तो उनको देना पड़ेगा। फिर है आपका साझेदार की किन्हीं साझेदारी की किन्हीं चार विशेषताएँ। देखो, विशेषताएँ ऐसे तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन आपको सेलेक्टेड पॉइंट और चार ही नहीं, आपको सारी चीज़ें जानने का हक है, ठीक है। फिर सबसे पहले इसमें हम साझेदारों की संख्या, तो सबसे पहले सबसे पहले हम लेते हैं व्यवसाय, ठीक है। तो क्या होना चाहिए, अब हम साझेदारी क्या कहते हैं, इसके लिए एक व्यवसाय का होना जरूरी है। जब तक व्यवसाय अस्तित्व में नहीं आएगा जब तक साझेदारी क्या होगा, विद्यमान प्रश्न उठता ही नहीं। फिर है एक से अधिक व्यक्ति। इसको आप देखो, जैसे एक से अधिक व्यक्ति लिखे हैं, इसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति, सॉरी इसमें एक से अधिक व्यक्ति लिखे हैं, ठीक है, लिख सकते हैं। फिर है साझेदारी संगठन में कम से कम क्या होने चाहिए, दो व्यक्ति। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, कम से कम दो अधिक आ, कम से कम दो व्यक्ति भी कर सकते हैं इस पॉइंट का नाम हम। फिर क्या हो सकता है, कम से कम दो, अधिक से पच्चीस, और बैंकिंग व्यवसाय वाले में आपका कम से कम कितने होने चाहिए, कम से कम दस व्यक्ति, ए बैंकिंग व्यवसाय में अधिकतम दस व्यक्ति होने चाहिए। और किसी भी साझेदारी संगठन में कम से कम दो, अधिक से अधिक पचास, तब तक साझेदारी वैध नहीं मानी जाएगी। फिर उनके बीच क्या होना चाहिए, एक समझौता होना चाहिए। साझेदारी का जन्म जन्म <coughs> ही अनुबंध से होता है, अतः यह आवश्यक है साझेदारों के बीच समझौता होना चाहिए, और यह समझौता लिखित अथवा मौखिक भी हो सकता है, दोनों हो सकता है, किंतु लिखित में होना ज़्यादा अच्छा होता है। फिर है साझेदारी का उद्देश्य लाभ कमाना। अब देखिए, साझेदारी क्यों बनाया, साझेदारी का निर्माण क्यों किया जाता है, उद्देश्य लाभ कमाना होता है, आपस में लाभ को क्या होता है, वितरित करना होता है। इसमें और बहुत सारे पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं आप, जैसे साझेदारी संलेख है ना, साझेदारी संलेख इसकी एक विशेषता है, साझेदारी संलेख भी होती है इसमें। और इसमें आपके और इसमें आपकी बहुत सारी चीज़ें आ सकती हैं, है ना। जैसे साझेदारी कर रही है, साझेदार कर रही हैं, साझेदारों की संख्या, इसमें बहुत सारी चीज़ें आपकी आ सकती हैं। फिर साझेदारी विलेख से आप क्या समझते हैं? विलेख तैयार करते समय इनमें कौन कौन सी बातों का उल्लेख आप आवश्यक मानते हैं, समझाइए। अब देखो, साझेदारी संलेख और साझेदारी विलेख क्या होता है, एक ही चीज़ होता है आपका। आप क्वेश्चन एग्जाम में देख के घबराएँगे नहीं, साझेदारी विलेख, साझेदारी संलेख ये एक ही वर्ड होता है आपका, है ना। अब देखो, साझेदारी संलेख क्या होता है, जो साझेदारी में हम जो अनुबंध करते हैं ना, जिन अनुबंध होता है तो उनके लिए जो हमारी शर्तें होती हैं, है ना, उद्देश्य होते हैं, परस्पर जो समझौते किए जाते हैं, वही साझेदारी संलेख होता है आपका। यह समझौता क्या होता है, लिखित अथवा मौखिक हो सकता है, लेकिन लिखित हो तो ज़्यादा बेटर है आपका। फिर अब भविष्य में होने वाले आपसी विवादों के निपटारे के लिए बनाते हैं हम। सबसे पहले इसमें क्या होते हैं, साझेदारों के नाम एवं पते, उनके व्यक्तिगत व्यवसाय का उल्लेख होता है। फिर है प्रत्येक व्यवसाय, प्रत्येक साझेदार के द्वारा लाई गई पूंजी, कितनी पूंजी लगाई गई है, उसका स्वरूप। फिर है फर्म के लाभ हानि विभाजन का अनुपात, है ना, उसमें लाभ विभाजन विभाजन का अनुपात भी होता है। फिर है प्रत्येक साझेदार की आहरण की सीमा, वो कितना आहरण कर सकता है। फिर पूंजी पर ब्याज दर का निर्धारण, अन्य शर्तें। फिर साझेदारों को दिए जाने वाला पारिश्रमिक वेतन के बारे में भी जानकारी होगी। और साझेदारों से लिया जाने वाला ऋण, इसके लिए भी क्या होंगे, शर्त होंगे। फिर नए साझेदारों को प्रवेश देंगे, और प्रवेश देंगे भी तो किन शर्तों पे देंगे, इन सारी चीज़ों का उल्लेख होता है, आवश्यक होता है। फिर है फर्म में साझेदार के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए। फर्म में साझेदार के लिए योग्यता सबसे पहले तो वो क्या होना चाहिए, वयस्क व्यक्ति। वयस्क व्यक्ति कौन होता है, जो 18 साल की आयु पूरी कर चुका है। तो एक योग, एक साझेदार बनने के लिए किसी व्यक्ति को क्या होना चाहिए, साझेदार को 18 साल से 18 वर्ष की आयु पूर्ण किया हुआ होना चाहिए। वह व्यक्ति वयस्क हो, दिवालिया ना हो। फर्म में वही व्यक्ति साझेदार हो सकता है जो दिवालिया ना हो। अब दिवालिया मतलब क्या होता है, जैसे किसी की संपत्ति जो होती है वो उसके दायित्व से कम होती है और जो न्यायालय है उसको क्या करता है, दिवालिया घोषित करता है। ऐसा व्यक्ति क्या है, फर्म में साझेदार नहीं बन सकता है। फिर है स्वस्थ मस्तिष्क। स्वस्थ मस्तिष्क वाला व्यक्ति क्या होता है, साझेदार, मतलब वो पागल नहीं होना चाहिए। फिर है भारतीय नागरिक। साझेदारी भारतीय अधिनियम के अनुसार, साझेदार भारतीय साझेदारी अधिनियम में अनुसार फर्म में कोई विदेशी व्यक्ति साझेदार नहीं बन सकता है, भारतीय नागरिक ही साझेदार बन सकता है। फिर है आपका क्वेश्चन। देखो जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपको उसके लिए कैलकुलेटर सारी चीज़ें लेके बैठेंगे आप कैलकुलेशन करने के लिए। और इन क्वेश्चन जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन उसको अच्छे से देखेंगे आपके एग्जाम में इन सेलेक्टेड क्वेश्चनों में से ही क्वेश्चन आते हैं आपके। अब देखिए, रमा और लता एक फर्म में एक फर्म के साझेदार हैं। टू इस टू वन में लाभ हानि बांटते हैं। उनकी पूंजी क्रमशः कितने की है, बीस हज़ार रुपये व दस हज़ार रुपये। समझौते के अनुसार उनको लाभ बांटने के पूर्व पूंजी पर पाँच प्रतिशत ब्याज मिलता है, लाभ बांटने के पूर्व। फिर ब्याज लगने के पूर्व नौ हज़ार रुपये का वर्ष का लाभ है, है ना। लाभ हानि विभाजन खाता बनाना है। अब सबसे पहले हम देखेंगे लाभ हानि विभाजन खाता का फॉर्मेट क्या होता है।
पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट। अब देखो क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, पूंजी पर ब्याज देना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पूंजी पर ब्याज कितना देंगे, पाँच परसेंट मिलता है। तो रमा और लता बीस हज़ार का पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, एक हज़ार रुपये हो जाएगा, और एक हज़ार का पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, पाँच सौ रुपये। ये क्या है, पूंजी पर ब्याज आपका, ठीक है। तो इसको क्या है, डेबिट साइड लिखेंगे। फिर क्या है, आपका प्रॉफिट कितना था, नाइन थाउजेंड रुपये, तो उसको हम किस तरह लिखेंगे, क्रेडिट साइड से लाया गया, जिसको हम क्या किए हैं, लेके आए हैं प्रॉफिट को। पहले पहले हम क्या करेंगे, प्रॉफिट को लेके आएंगे, उसके बाद हम पूंजी पर ब्याज देंगे, उसके बाद जो बचेगा है ना, जैसे अकाउंट देखो इधर क्रेडिट साइड नाइन थाउजेंड है और डेबिट साइड आपका कितना है, टोटल पंद्रह सौ रुपये। तो किधर कम है आपका, इस साइड, तो इधर कितना बच जाएगा आपका, सात हज़ार पाँच सौ। तो अब देखेंगे हम इनका प्रॉफिट रेशियो क्या है। अगर देखो ये प्रॉफिट रेशियो लाभ हानि विभाजन अनुपात नहीं दिया होता तो हम इक्वल बांट देते, लेकिन यहाँ पे हमको दिया है टू इस टू वन, तो टू इस टू वन में हम बांट देंगे सात हज़ार पाँच सौ को, तो टू इस टू वन में बांटेंगे सात हज़ार पाँच सौ को, तो रमा का आएगा पाँच हज़ार और लता का आएगा आपका पच्चीस सौ रुपये। फिर है राखी और शिखा क्रमशः दो लाख तथा तीन लाख की पूंजी लगाकर साझेदारी बनाती बन, बनती है। वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह की समाप्ति पर लाभ कितना है, तेईस हज़ार दो सौ होता है। उनके साझेदारी समझौते के अनुसार उनका लाभ बंटवारा पूंजी के अनुपात में करें, परंतु इससे पहले शिखा को पाँच हज़ार रुपये प्रति माह वेतन तथा साझेदार पर पूंजी दस प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज दें। इसके दौरान राखी ने सात हज़ार रुपये, शिखा दस रुपये आहरित किए। आप आपसे अपेक्षा की जाती है कि आप लाभ हानि विनियोग खाता साझेदारों के पूंजी खाते बनाना। तो सबसे पहले हम प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन लाभ हानि नियोजन खाता बनाएंगे। तो इसमें क्या सबसे पहले क्या बोला जा रहा है कि पाँच हज़ार रुपये शिखा को प्रति माह सैलरी देते हैं, हाँ तो प्रति माह देते हैं तो ईयर का करना है हमको, तो कितना हो जाएगा, साठ हज़ार रुपये हो जाएगा आपका। फिर क्या करना है आपको, प्रॉफिट, प्रॉफिट पहले लेके आएंगे, तो प्रॉफिट कितना है आपका, प्रॉफिट आपका दिया हुआ है क्वेश्चन में आपको तेईस हज़ार दो सौ, तो प्रॉफिट किधर लाते हैं, क्रेडिट साइड लेके आते हैं, नेट प्रॉफिट है ना। फिर क्या करेंगे हम, हमको क्या देना है, interest on capital, interest on capital कितना देना है हमको, टेन परसेंट देना है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, तो दो लाख का कितना हो जाएगा बीस हज़ार, तीन लाख का कितना हो जाएगा तीस हज़ार। फिर उसके बाद जो बचेगा है ना, टोटल की एक लाख दस हज़ार रुपये, टोटल क्रेडिट साइड का कम है, तो इधर जो आया वो क्या होता है, लॉस होता है। इस लॉस को हम कहाँ ट्रांसफ़र करेंगे, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। तो क्या करेंगे हम इस लॉस को बांट लेंगे। इस लॉस को हम किस रेशियो में बांटेंगे, देखो यहाँ पर क्या बोला गया है, पूंजी अनुपात में बांटना है, तो हम क्या करेंगे, पूंजी अनुपात निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, two is to three, two is to three में हम क्या करेंगे, बांट लेंगे। तो आप बांट लेंगे, चौंतीस हज़ार सात सौ बीस आएगा, बावन हज़ार अस्सी आएगा। तो आप क्या करेंगे, इसको टोटल कर लेंगे। फिर क्या करेंगे, लॉस, तो हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाएंगे। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्या करेंगे, पर्टिकुलर डेबिट अमाउंट राखी और शिखा होगा और क्रेडिट अमाउंट में राखी शिखा पर्टिकुलर होगा। सबसे पहले हम क्या लेके आएंगे, बैलेंस लेके आएंगे। तो सबसे पहले कैपिटल अकाउंट में हम पार्टनर्स का कैपिटल लेके आएंगे, क्रेडिट साइड लेके आएंगे कैपिटल को दो लाख रुपए, तीन लाख रुपए। फिर बाई सैलरी है ना, सैलरी हम किसको दिए हैं, सैलरी हमने किसको दिया है, सैलरी किसका है? देखो क्वेश्चन में जाके आप शिखा शिखा का है तो बारह पंचे साठ था तो उसको हम क्या करेंगे? साठ हज़ार सैलरी उसके क्रेडिट साइड जाके लिख देंगे। फिर है by interest on capital. Interest on capital कितना था आपका? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम कहाँ लिखेंगे? क्रेडिट में लिखेंगे। ये कितना है? बीस हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये। क्या है? पार्टनर्स के लिए प्रॉफिट है है ना? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो इसको हम किधर लिखते हैं? क्रेडिट साइड। फिर डेबिट साइड जाएँगे, ड्राइंग। ड्राइंग ड्राइंग बिजनेस से लेते हैं तो क्या करते हैं? उसको वापस करना पड़ता है, इसलिए क्या है? एक प्रकार का लॉस है। सेवन थाउजेंड, टेन थाउजेंड दोनों के अकाउंट में लिख देंगे। फिर है profit loss, profit and loss है, है ना? तो हमको क्या हुआ था? लॉस, तो लॉस को हम किधर लेके आते हैं? डेबिट साइड लेके आते हैं। लॉस को लिख लेंगे, फिर जो बैलेंस बचेगा वो एप्रोप्रिएशन अकाउंट बैलेंस हो जाएगा आपका। आप इसको क्लियर कर लोगे। फिर है एक जनवरी 2007 से विभोर और वेदांग साझेदारी में हैं। उनकी पूंजी क्रमशः पाँच हज़ार नौ सौ पचास रुपये और चौंतीस सौ रुपये है। उनके बीच कोई साझेदारी समझौता नहीं है। अगस्त 2007 को विभोर ने फर्म को बारह सौ पचहत्तर रुपये का ऋण दिया और लाभ कितना है? टू टू नाइन सिक्स रुपये आपका है। दोनों साझेदार क्या हैं? लाभ विभाजन पर सहमत नहीं है, इसलिए लाभ नियोजन खाता बनाना है। तो सबसे पहले क्या है, इनके बीच कोई अनुबंध नहीं है, ठीक है। सबसे पहले पूंजी पर, ऋण पर ब्याज। अब ऋण दिया है तो उस पर ब्याज दिया जाएगा। ऋण पर ब्याज कितना दिया जाता है आपको? सिक्स परसेंट दिया जाता है। तो ऋण कितने का है? बारह सौ पचहत्तर रुपये का। अब देखो बारह सौ पचहत्तर रुपये का आप छः परसेंट निकालोगे तो आपका आपका कितना आ जाएगा? आपका जितना भी आएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान रखोगे, सिक्स परसेंट निकालने से काम नहीं चलेगा। ऋण कब दिया है वो? अगस्त से दिया है, तो एंडिंग ईयर कौन सा होता है? इकतीस दिसंबर। तो आप अगस्त से लेके इकतीस दिसंबर तक अकाउंट करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा? फाइव मंथ का हो जाएगा। तो आप सिक्स परसेंट करोगे, है ना, बारह सौ पचहत्तर रुपये का सिक्स परसेंट करोगे, उसके बाद आप उसको फाइव बाई ट्वेल्व करोगे। देखिए अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तो आपका कितना जाए? फाइव मंथ। तो सिक्स परसेंट निकाल के फाइव बाई ट्वेल्व करोगे तो आपका कितना आ जाएगा? Three point three one point eight eight आ जाएगा, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, आप इसको एट नाइन भी कर सकते हैं। फिर आप प्रॉफिट इधर ले, शेष इधर लेके आ गए थे, इसको माइनस करोगे, दोनों को बांट दोगे जो आएगा, ठीक है। इसको आप दोनों को बांट दिए पूंजी खाता से करके। देखो ऋण पर ब्याज क्या है, छः प्रतिशत वार्षिक दिया गया, ठीक। उसके बाद है आपका यहाँ पर लाभ हानि विभाजन अनुपात कुछ नहीं दिया गया है, इनके बीच कोई अनुबंध नहीं है, इसलिए हम क्या किए हैं लास्ट में इसको इक्वल रेशियो में बांट दिए हैं। फिर है बसंत व विष्णु, ये क्वेश्चन आपको मैं इससे पहले आपके असाइनमेंट में भी आया था, तो मैं ये क्वेश्चन आपको इससे पहले ही बता चुकी हूँ। बसंत व विष्णु फर्म में एक फर्म में साझेदार है। जनवरी 2015 को उनकी पूंजी क्रमशः पच्चीस हज़ार रुपये बीस हज़ार रुपये, उन्होंने पूंजी पर आठ प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से ब्याज दिया जाता है तथा उनके आहरणों पर बारह प्रतिशत ब्याज लगाया जाता है। बसंत ने एक जुलाई 2015 को दस हज़ार रुपये फर्म को ऋण के रूप में दिया। पाँच हज़ार रुपये वार्षिक वेतन का अधिकारी है, ठीक है। उनके आहरणों पर ब्याज कम से छः सौ पाँच रुपये लगाया जाता है। एक दिसंबर दो हज़ार पंद्रह को समाप्त वर्ष लाभ का पूर्वक समाजन पर पच्चीस हज़ार रुपये था।
तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, शेष लाएँगे, है ना, लेके आएँगे किधर, क्रेडिट साइड लेके आते हैं, पच्चीस हज़ार रुपये प्रॉफिट। फिर पूंजी पर ब्याज कितना देना है, पूंजी पर ब्याज का परसेंटेज कितना है आपका, एट परसेंट। पच्चीस हज़ार का आप एट परसेंट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, दो हज़ार रुपये आ जाएगा। विष्णु का कितना आ जाएगा, सोलह सौ रुपये आ जाएगा। आठ पर कितना हो जाएगा आपका, सोलह सौ रुपये। बीस हज़ार का आठ परसेंट ये आया आपका। फिर क्या लिखेंगे इधर, सैलरी लिख <coughs> फिर क्या लिखेंगे हम इधर, बसंत के ऋण पर ब्याज, है ना, तो ऋण पर ब्याज लिखेंगे हम। तो ऋण पर ब्याज कैसे हो जाएगा, देखो ऋण पर ब्याज, ये ऋण कितना दिया गया है यहाँ पे, बारह प्रतिशत बोल रहे हैं, एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह को, ठीक है, दस हज़ार रुपये है और सिक्स परसेंट देते हैं तो दस हज़ार रुपये का सिक्स परसेंट निकालेंगे और उसका क्या करेंगे, जुलाई है, जुलाई है तो वो जुलाई से दिसंबर सिक्स मंथ हो जाएगा, तो सिक्स बाई ट्वेल्व करेंगे तो फिर आपका कितना आ जाएगा, ये आपका थ्री हंड्रेड रुपये आ जाएगा। फिर है आपका वेतन, सैलरी दिया है, सैलरी के लिए क्या दिया गया था आपका कि कहाँ दिया गया सैलरी आपको, सैलरी हाँ पाँच हज़ार रुपये वार्षिक, वार्षिक दे रहे हैं तो पाँच हज़ार का पाँच हज़ार किसको दे रहे हैं, विष्णु, तो विष्णु करके क्या लिखेंगे, वेतन खाते से पाँच हज़ार रुपये लिखेंगे। फिर है आहरण पर ब्याज क्या कर रहे हैं, आहरण पर ब्याज कितना दिया गया है आपको, ट्वेल्व परसेंट लगाया जाता है, तो आहरण कितना था उसका, छः सौ रुपये, पाँच सौ रुपये। इस पर क्या है, टेन परसेंट आपको इंटरेस्ट, तो कितना हो जाएगा आहरण पर ब्याज। अच्छा डायरेक्ट आपको ब्याज निकाल के दिया हुआ है छः सौ रुपये व पाँच सौ रुपये, तो आप क्या करोगे, अकाउंट क्लोज कर लोगे, तो क्या हुआ, टोटल करोगे तो आपका डेबिट साइड का टोटल कम आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, इसको आप क्या करोगे, रेशियो। अब किस रेशियो में बांटना है, अब बांटने के लिए कोई रेशियो नहीं दिया गया है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इक्वल रेशियो में बांटेंगे। तो देखो बसंत का कितना हो जाएगा, आठ हज़ार छः सौ रुपये, विष्णु का भी आठ हज़ार छः सौ रुपये। आप इसमें फिर है कोई समझौता नहीं है इसलिए छः प्रतिशत वार्षिक ब्याज दे हो रहा है, अगर ज़्यादा रहता तो ज़्यादा भी देते हैं, और कोई समझौता नहीं इसलिए लाभ विभाजन को क्या किए हैं हम, बांटे हैं इक्वल रेशियो में। फिर है अरविंद और सुमन सेवन इस टू थ्री में विभाजन करने वाले साझेदार हैं और उनकी पूंजी क्रमशः पंद्रह सौ रुपये और एक हज़ार रुपये है। साझेदारों की पूंजी पर ब्याज देने की व्यवस्था पाँच प्रतिशत की है। सुमन को दो सौ चालीस रुपये वार्षिक वेतन पाने का अधिकार है। उसने जो जो उसने अभी व्यापार से नहीं लिया है, उन्नीस सौ अट्ठानवे अरविंद सुमन ने क्रमशः एक सौ बीस रुपये और दो सौ रुपये व्यापार से निकले निकाले। इस वर्ष का लाभ पूंजी पर ब्याज देने के पूर्व सुमन का वेतन देने के बाद आठ सौ रुपये था। आठ सौ रुपये का three three one by eight manager commission के रूप में देना है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करेंगे, शेष लेके आए कितना, आठ सौ रुपये दिया हुआ है प्रॉफिट। फिर पूंजी पर ब्याज, पूंजी पर ब्याज कितना देने बोला है आपको, पूंजी पर ब्याज पाँच प्रतिशत, तो पंद्रह सौ का पाँच परसेंट निकाल लेंगे, एक हज़ार का पाँच परसेंट निकाल लेंगे, ठीक है। कितना आ जाएगा आपका, पचहत्तर और पचास, ये आ गया आपका।
सॉरी, इनकी पूंजी कितनी है, साझेदारी की पूंजी, ठीक है, पंद्रह सौ रुपये है, ठीक है, आप पूंजी पर ब्याज भी निकाल लेंगे, ये हो गया। फिर आपका दिया है मैनेजर का कमीशन दिया। अब देखो कमीशन के लिए आप क्या करोगे, कमीशन के लिए दिया है three is to one by eight, तो क्या करेंगे, थ्री थ्री इंटू एट करोगे तो ट्वेंटी फोर आएगा, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फोर और वन कितना होता है twenty five, twenty five by eight हो जाएगा। तो कमीशन कितना निकालना है, एट हंड्रेड का पहले कितना परसेंट देंगे हम, एट हंड्रेड का कमीशन, <coughs> कमीशन आपका ट्वेंटी फाइव बाई एट हो जाएगा, है ना। तो कितना आ जाए आपका कमीशन, ट्वेंटी फाइव रुपये आ जाएगा, ठीक। उसके बाद है, अब देखेंगे डेबिट साइड का टोटल कम है आपका, तो छः सौ पचास रुपये आया, उसको क्या करेंगे हम, रेशियो दिया हुआ है, है ना, जो रेशियो दिया हुआ कौन सा दिया है, सेवन इस टू थ्री, तो इसमें हम क्या करेंगे, सुमन को और अरविंद को बांट देंगे, तो ये आपका क्या आ जाएगा, इतना आ जाएगा। आप बांट के देख लेंगे, सेवन इस टू थ्री में बांटेंगे, है ना। फिर बनाएंगे साझेदारों का पूंजी खाता, ठीक। उसके बाद क्या है आपका पूंजी खाता, तो इसमें क्या करेंगे, शेष लाएंगे, तो कितना पंद्रह सौ एक हज़ार, सबसे पहले पूंजी लेके आते हैं क्रेडिट साइड, पूंजी पर ब्याज कितना था seventy five fifty credit side, वेतन भी क्या होता है, प्रॉफिट होता है एक साझेदार के लिए, तो चालीस रुपये उसका वेतन है। फिर लाभानी खाता है ना, तो क्या हुआ है हमको यहाँ पे, यहाँ पे हमको क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है, तो उसको हम किधर लेके आएंगे, क्रेडिट साइड लेके आएंगे, प्रॉफिट हमारे लिए फ़ायदा है तो क्रेडिट साइड लेके आए चार सौ पचपन एक सौ पंचानवे। फिर डेबिट साइड क्या लिखेंगे, आहरण, क्योंकि आहरण कितना दिया हुआ है आपको एक सौ बीस दो सौ दिया हुआ है, है ना, दोनों का। फिर जो अमाउंट बचेगा वो शेष ले गया दोनों को दे देंगे, ठीक है। फिर है आदित्य और अनुजा, लाभ व हानि का विभाजन थ्री टू टू में करते हैं। जो जनवरी, जो एक जनवरी 2017 से साझेदार हैं, स्थिति को अंकिता एक बड़े दस भाग के लिए फर्म में साझेदार बनाते हैं। यह गारंटी दी जाती है कि अंकिता को प्रतिवर्ष कम से कम तीन हज़ार रुपये मिलेंगे। आदित्य अनुजा का परस्पर अनुपात पूर्ववत रखा जाएगा। वर्ष में फर्म को बीस हज़ार रुपये का लाभ हुआ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लाभ हानि नियोजन खाता, सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्रॉफिट लेके आते हैं, कितना हो जाता है ट्वेंटी थाउजेंड। अब देखो अभी कुछ नहीं बोला गया है तो पूंजी खाता, ठीक है, पूंजी हम क्या करेंगे, तीनों को बांट देंगे, ठीक है। इस ट्वेंटी थाउजेंड कुछ नहीं अकाउंट में, ट्वेंटी थाउजेंड डेबिट साइड लाएंगे, तीनों को बांट देंगे। तो हम क्या किए, तीनों को बांट दिए, ठीक है, इनका कैपिटल हम बांट दिए। उसके बाद क्या कर रहे हैं कि हम बीस हज़ार में से क्या किया, अंकिता को कितना दे रहे हैं हम, तीन हज़ार रुपये, तो कितना सत्रह हज़ार रुपये बच जाएगा। अब इस सत्रह हज़ार को हम पूर्ववर्त अनुपात में बांटेंगे, इनका पिछला अनुपात क्या है थ्री टू टू, तो हम इसको क्या करेंगे थ्री टू टू में बांट देंगे, सत्रह हज़ार into three two five, three two five और सत्रह इंटू टू टू फाइव। फिर आदित्य और अनुजा का पार्ट आ जाएगा आपका।
और फिर जो बचेगा वो कितना, अंकिता कितना मिला, तीन हज़ार, तो ये तीन हज़ार रुपये किसका हो जाएगा, अंकिता का हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो दस हज़ार रुपये दो सौ किसका आया, three is to two is to में बांटे, ठीक है, पुराने अनुपात में। तो जो इन दोनों के बाद बचेगा वो किसको मिल जाएगा, तीन हज़ार रुपये है वो, वो अंकिता का हो जाएगा। फिर है और बहुत सा साझेदार है जो लाभ हानि क्रमशः two is to two is to one में बांटते हैं, उनकी पूंजी दस हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये हैं। वर्ष के अंतिम खाते बना लेने के पश्चात ज्ञात हुआ कि उनकी पूंजी पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज साझेदारों के पूंजी खाते में क्रेडिट नहीं किया गया, जैसा कि साझेदारी संलेख में देना तय था। चिट्ठा बदलने के स्थान पर यह निश्चय हुआ कि नए वर्ष के प्रारंभ में साझेदारों के पूंजी खाते डेबिट या क्रेडिट कर समायोजित किए जाएंगे, ठीक है, प्रविष्टि कीजिए। अब देखो ब्याज के रूप में जमा होने वाली राशि दिखा, सबसे पहले देखो कि कितना देना था ब्याज हमको, इसका पाँच सौ रुपये होना था, इसका होना था आपका चार सौ रुपये और इसका होना था तीन सौ रुपये, है ना। तो इनका टोटल बारह सौ रुपये। फिर क्या है, नहीं दिया गया है बोल रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको two is to two is to one में बांट देंगे। जो लाभ हानि बांटते हैं उसको हम क्या करेंगे, two is to two is to one में बांट देंगे। तो हमको पता चला कि अंतर राशि कितनी समायोजित करना है हमको, आ का कितना आया है क्रेडिट आया है, बी का डेबिट आया है, सी का कितना आया है क्रेडिट आया है, ठीक। तो क्या करेंगे हम, समायोजित किस में करना है आपको, अ में करना है, श में करना है। तो हम क्या करेंगे, बी का पूंजी खाता डेबिट करेंगे क्योंकि उसका ज़्यादा है तो एट्टी, और क्या करेंगे अ से और स से ट्वेंटी और सिक्सटी हो जाएगा आपका इक्वल, समायोजन करेंगे, ठीक है, पूंजी पर जो ब्याज है उसको। फिर है ए और बी एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभ हानि का विभाजन बराबर करते हैं, उनकी स्थायी पूंजी अस्सी हज़ार रुपये, साठ हज़ार रुपये है। दो हज़ार सात में पूंजी पर ब्याज छः के स्थान पर पाँच प्रतिशत दर से क्रेडिट कर दिया गया था। अब देखो यहाँ पर क्या किया गया है, पूंजी पर ब्याज कितना देना था, हम हम क्या किए हैं, पूंजी पर ब्याज हमको देना था सिक्स परसेंट, पर हम क्या किए हैं पाँच परसेंट दे दिए हैं। तो हमको क्या करना है, एक प्रतिशत और देना है। तो हम क्या करेंगे, अगर हम आठ हज़ार अस्सी हज़ार का एक प्रतिशत निकालेंगे तो आठ सौ रुपये आ जाएगा, इसका कितना हो जाएगा छः सौ रुपये हो जाएगा। तो हम ये निकाल लेंगे। अब हमको देना कितना था, हमको देना कितना था इतना, है ना, और हम दे कितना दिए हैं, आप हम कितना दिए हैं पहले सात सौ रुपये इसको दिए हैं, सात सौ रुपये इसको दिए हैं। तो हमको क्या पूंजी पर ब्याज पर इनकी हानि हुई तो बचेगा कितना। देखो हम ए को क्या किए थे, कम दे दिए थे और बी को ज़्यादा दे दिए थे। हम क्या करेंगे, इस अमाउंट को एडजस्ट कर देंगे, ठीक। अब देखो यहाँ पे एडजस्ट कर, कर दिए हैं। फिर इसको जैसे ही वहाँ पे एडजस्ट किए थे पूंजी पर समायोजन, वैसे ही यहाँ पे भी आप इसको एडजस्ट कर लोगे। फिर दिया है आपको, धन्यवाद। आप इस वीडियो को अच्छे से देख लेंगे क्योंकि ये सेलेक्टेड क्वेश्चन है आपके चैप्टर नंबर वन के।